Hello everyone, I am Namik Kumari, your educator. Welcome to you all on my channel. जैसा कि आप जानते हैं कि हम controlling कर चुके हैं, जिसमें meaning, features, importance already we have discussed and today we are going to discuss about the controlling process. देखें, topic को start करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी कि exam में इस topic से question 100% आता है, लेकिन दो तरीके से आ सकता है. फर्स टाइप क्या है, कि वो आपसे simple controlling का process पूछेंगे. तो आपको क्या करना है, ये 5 points बताने हैं और इनके meanings दे देंगे हैं. इनके अंदर बहुत सारी details जो आपके books में दियुए हैं वो नहीं देनी. और अगर आपसे simple second type का question पूछा जाता है, कि explain the step setting performance standard in detail. तो आपको क्या करना है, इसकी meaning के साथ, जितनी भी details में आपको इहां कराऊंगी, वो सब आपको लिख करानी है. इसी तरह अगर इस point की detail पूछी गई है, तो इसमें हम जितना भी पढ़ेंगे, वो सारा आपको लिख कराना है. देखे, problem क्या होती है, students को question आता तो है, लेकिन attemptation में गलती करते हैं. तो आपको पता होना जाएगे किस type के question में कितना attempt करना है. तो मैं आपको दोनों तरह के कठे ही करवा रही हूँ. I hope आपको समझ आएगा. अगर आपको मेरी videos पसंद आ रही है, तो प्लीज मेरी channel को subscribe करना मत भूलना और videos को ज़्याद से ज़्यादा share करना. अगर हम आगी topic को continue करते हैं, start करते हैं. देखे, controlling process हम already controlling कर चुके हैं. तो ये जो सारा controlling का काम होता है, ये कुछ steps में होता है. जिसमें first step होता है हमारा setting performance standard. नाम से ही पता चल रहा है कि आपको क्या करना है यहाँ पर एक performance के लिए standard को set करना है, यानि कि fix करना है. ठीक हैं, जब भी आप कोई भी काम करने जाते हैं, जैसे आप planning करते हैं, कुछ भी काम करते हैं, तो एक target बना लेते हो ना, कि मुझे इस target तक पहुँचना है. तो उस target को बनाना और उस target की quality क्या होगी, ये सारी चीज़ें चेक करना ही आपका point है. Setting standards, right? अब इसकी अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जो हम one by one discuss करेंगे. तो setting, जब आप कोई भी standard set करते हो ना, तो कुछ बातों का ध्यान रखने हैं, जैसे कि सबसे पहले कि types कितने ही है standard की. Standard देखें, दो तरह की होते हैं, qualitative and quantitative. Quantitative का मतलब वो wireless standards जिनको आप measure कर सकते हो. जैसे कि अगर आप बोलते हो कि 50 bags बनाने हैं, तो आपने क्या किया, 50 bag count कर सकते हो ना, तो यानि कि वो quantitative है, जिस चीज़ को आप count कर सकते हो, वो हमारे quantitative होते हैं. And qualitative standards वो होते हैं, जिसमें हम सिर्फ quality की बात करते हैं, हम उनको measure नहीं कर सकते. जैसे कि मैं कहती हूँ कि मेरी company के employees की जो turnover है, वो ठीक रहनी चाहिए, मेरे company में employees absent नहीं होने चाहिए, मेरे company के employees का moral high होना चाहिए, या मैं after sales services प्रोवाइड कर रहे हूँ तो उनकी quality अच्छी होनी चाहिए, तो ये ऐसी चीज़े हैं जिनको आप measure नहीं कर सकते, आप सिर feel कर सकते हो, तो इस तरह की चीज़े को हम कहते है, qualitative standards, next जो इसमें आता है, वो है basis of standards, मतलग कि जो standard हम बनाते हैं, वो किस आधार पे बनाते हैं, तो हमारे पास four types की basis हैं, first है quantity standards, quantity नाम से बता चल रहा है कि कितनी quantity बनानी आपने, जैसे कि आप इसमें सोचते हो कि मुझे कि production करना है, कितनी sales करनी है, ठीक है, आप जब उन चीज़ों को measure कर लेते हो, वो होता है quantity, next है quality standard, quality standard का मतलब कि हम employees को, या आपने, जो हमारे customers हैं, उनको हम किस तरह की quality provide करे, after sales services किस तरह की हो, जब आप ये सारी चीज़े discuss करते हो, या decide करते हो, वो आपके quality standard होते हैं, और य measure नहीं किये जा सकते, third है cost standard, जहां पर आप fix कर लेते हो, कि मेरा जो production है, वो कितने खर्चे में बन जाना चाहिए, cost means, आप decide कर रहे हो, कि इतने cost में production हो जाना चाहिए, जैसे कि आपने ये marker का production किया, तो आप ये understood करते हो, सोचते हो, कि ये marker बनाने में, मुझे कम से कम 12 rupees क expense आना चाहिए, से उपर नहीं होना चाहिए, तो आपने क्या किया, 12 rupees आपने fix किया है, वो है आपका cost standard, ठीक है, next आता है time standard, time standard का मतलब, यहां पर हम ये fix कर लेते हैं, कि हमें जो production करना है, वो कितने time में करना है, जैसे कि अगर मुझे 100 markers बनाने हैं, तो मैं decide कर लूँगी ठीकि 5 days के अंदर मुझे 100 markers बन के मिल जाने चाहिए, अगर 5 days से उपर हो गया, इसका मतला हमारा काम सही तरीके से नहीं चल रहा, क्योंकि आपने time fix कर लिया, तो जहां time fix कर लेते हैं, वो होता है time standard, ठीक है, अब next जो इसमें आता है, वो ये है, कि ऐसी कौन सी बाते हैं, जो हमें standard fix करते time ध्यान रखनी चाहिए, वरना कोई भी इंसान किसी भी तरह का standard fix कर सकता है, ठीक है, manager का जो दिल करेगा, वही standard fix कर लेगा, बट ऐसा नहीं है, आपको कुछ बाते ध्यान में रखनी होती हैं, जैसे कि standard should be reasonable, reasonable का मतलब कि जो standard है, वो इस तरीके का होना चाह यह जो जायज हो, ऐसा नहीं हो कि आप ऐसे targets सोच के बैट जो, जो achievable ही नहीं, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बोला था, कि आपने एक परसन को बोला है कि एक दिन के अंदर five dresses stitch करके दो, क्या यह possible है, not possible, तो यानि कि आपका जो target था, वो सही नहीं था, वो reasonable तो target जब भी आप fix करो, आप यह मान के चलो कि जिस भी human being ने वो target अचीव करना है, यह machine कि तरू अगर production करना है, तो उतने time में वो production हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि आप फालतू के targets बना रहे हो, जो achieve ही नहीं हो सकते, second आता है, standard should be flexible, flexible का मतलब होता है कि condition की according, situation की according, अगर आपको लग रहा है कि raw material, जैसे कि lockdown हुआ था, raw material टाइम पे नहीं पहुच पाया, तो भाईया तुम production कैसे कर लोगे, जब raw material ही नहीं है, employees ही नहीं है company में, तो production कैसे होगा, तो उस time पे थोड़ी ना तुम लड़ने लग जाओगे workers के साथ की production क्यों नहीं किया, तो standard को बदल दो, कि यहां जी, इस situation की वज़े से production नहीं हुआ, तो standard को change कर दो, तो जब आप change कर सकते हो, उसे हम कहते हैं, flexible, second, third आता है, standard should be clear and simple, जो भी standard आप बना रहे हो न, वो एकदम आसान होना चाहिए, समझने में, ऐसा नहीं हो कि आप बड़ी tough language में standard बना दो, और targets है, जो standards है, वो short and simple होने चाहिए, next आता है, deviation tolerance limit should be clarified, यह जो point है, यह बहुत important है, deviation tolerance क्या होता है, देखी एक detail point है, जो exam में कहीं बार पूछा जा चुका है, कि simple पूछेंगे, what is deviation tolerance limit, ठीक है, तो इस बात को एक example से समझते हैं, suppose करते हैं, कि एक production company है, जिसने यह सोचा था, कि 1000 markers उनको 10 days में बनाने है, ठीक है, 10 days में 1000 markers बनाने है, लेकिन जो इस manager ने यह target बनाया है, वो mind में लेकर चलता है, कि कहीं न कहीं दिक्कत आ सकती है, या तो workers की strike हो सकते है, या raw material टाइम पे नहीं पहुँचेगा, या कोई machine खराब हो जाए, क्योंकि हम machine से production करते हैं, कभ हमारा जो production है, वो delay हो सकता है, manager ये बात जानता है, लेकिन वो ये बात अपने workers को disclose नहीं करता, ठीक है, अब manager ने mind में सोच लिया, कि मैंने 1000 markers की बात कर तो दी, लेकिन मुझे लगता है, कि कम से कम 950 marker तो बन जाने चाहिए, क्योंकि ये 50 marker का production कम हो सकता है, अगर मेरी machine खर जाब हो जाए, या हो सकता है, वरकर 2-4 दिन के लिए चुट्टी पे चला जाए, तो production नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो इस वज़े से वो एक थोड़ा साना mind में concept लेके चलता है, कि चलो 50 marker अगर कम बन भी गए ना, तो कोई बात नहीं, मुझे से कोई जादा फरक नहीं कर लूँगा, लेकिन अगर आपने marker का production सिर्फ 800 करिया किया है, या 850 किया है, मतलब 850 किया है, तो क्या वो टॉलरेट करने लाइक है, आपने तो कहा था कि 1000 बनाने चाहिए, फिर आपने सोचा चलो 950 तो हो इन नहीं चाहिए, बट हो कितने रहे है, 850 तो ये तो बहुत ब ही आपको clear होनी चाहिए, आपके mind में होना चाहिए कि हाँ इतना production अगर कम हो भी गया, तो मैं बरदाश कर लूँगा, ठीक है, वो mind में होना चाहिए हर person के, तो देखिए, अगर आपको exam में सिर्फ ये वाला point बोला जाता है, discuss करने के लिए, तो आपको ये सारी चीज़े इस point में बतानी पड़ेंगी, ठीक है, अब हम next करते है, point number two, that is, measurement of actual performance, देखिए, आपने standard fix कर लिया, आपने उस standard के हिसाब से काम भी कर लिया, अब क्या होता है, काम कर लिया, production हो गया, अब आपका काम है, उस production को measure करना, यानि कि जो काम actually perform हुआ है, check करेंगे, आप कि measure करे कि हमने अगर thousand markers कहेते हैं, तो count करके देखिए, measure कीजिए, कि कितने markers बनकर तयार हो गए है, ठीक है, तो इसे हम कहते है, measurement of actual performance, जब आप measure कर लेते हो, actual में जो काम हुआ है, उसी, ठीक है, next आता है, comparison of actual performance with standards, अब, देखिए, measurement जो है न, काम की performance की measurement दो तरीके से हो सकती है, या तो जब production हो रहा है, उसी time पर आप बीच में जाए, workers को supervise कीजिए, और checking करते रहे हैं, कि कितना कितना production बन रहा है, बीच बीच में जाके check करते रहो, और अगर आपको कहीं कमी लगती है, तो आप अपने workers को उ सही करवा सकते हो, एक तो ये तरीका होता है, ठीक है, दूसरा तरीका क्या है, कि जब सारा काम कर perform हो चुका है, एकदम last में, आप उस time पर अपना performance को check कीजिए, और उसके बाद देखिए, कि कमी आई है या नहीं आई है, ठीक है, तो जब आपने काम को measure किया, दो step पे, एक तो work in progress के time, और दूसरा एकदम last में, ठीक है, तो next जो point आता है, that is point number 3, comparison of actual performance with standard, मतलब कि आपने यहाँ जो standard fix किये थे, आपने उसके according काम किया, और आपने check भी कर लिया, finally, कि आपको actual में performance कितना हुआ, अब आप इन दोनों performance को compare करके देखोगे, कि जो हमने सोचा था, वो actual में हुआ या नहीं हुआ, जैसे कि मैं example ले रही थी, कि मुझे 1000 markers बनाने हैं, तो मैंने एक standard fix किया था, उसके बाद मैंने actual में measure किया, तो मुझे पता लगा कि सिर्फ 850 marker बन कर आए हैं, अब मैं इनका compare करके देखूँगी, इस वाले point में, मैं compare करूँगी, और check नहीं, तो जब मैंने compare किया, तो साफ पता चल रहा है कि target achieve नहीं हुआ, ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, इस point के अंदर, ये तो इसका meaning हो गया, लेकिन इस point के अंदर आपको ये पता होना चाहिए, कि इन दोनों में जो difference आया है, उस difference को हम क्या कहते है, मतलब मैंने 1000 बना अब आप कहेंगे कि यहां पर कमी आ रही है, 150 की, तो deviation तो एक ही हुआ, ये types 2 कैसे हो गए, तो देखिए, ज़रूरी नहीं है, कि जो target आपने सोचा था, actual में production जो है, वो उससे कम ही रहे, कहीं बार ऐसा भी होता है, कि आपने target सोचा 1000, लेकिन production हो गया 1200, तो जितना सोचा उससे जादा हो गया, तो यानि कि positive हो गया, है ना, तो इसलिए हम ये कहते हैं, कि positive deviation का मतलब क्या है, कि जब आपका standard जो आपने सोचा था, उससे जादा आपने क्या किया, production कर दिया, ठीक है, आपका production actual में जादा है, आपके target से, तो यानि कि आपने positive किया है, 200 जो units है, वो positive deviation, और negative deviation का मतलब, जब आपने जो target सोचा था, उससे कम production आप करते हो, यानि कि आपने किया, 850, target था 1000, किया है, आपने 850, जो बीच का जो 150 less है ना, यही आपका क्या है, negative deviation, क्योंकि आपको नुक्सान हुआ है, ठीक है, अब कहीं बार question बच्चे पूछ लेते हैं, कि माम, 1000 सोचा था, और 1000 ही बन जाए, तो क्या करें, तो कुछ भी नहीं करना, जुतना सोचा उतना ही बन गया, यानि कि zero deviation, ठीक है, तो कहीं बार exam में भी आता है, कि zero deviation क्या है, जितना सोचा, उतना ही बना दिया, तो deviation तो ही नहीं कमी, तो ही नहीं कहीं पे भी, ना तो जादा हु हुआ तो वो उसको हम कहेंगे zero deviation clear हो गया next आता है कि भाया हमने यह तो देख लिया कि हमारे पास कमी आई है आप manager जानना चाहता है इस point को हम कहते है analyzing deviation यानि कि जब आप deviation की पूरी study करते हो कि किस वज़े से deviation आया ठीक है अब यह कैसे होता है इसमें भी कुछ points है सबसे पहले आप यह चेक करते हो is standard being attained सबसे पहला काम आपका यह चेक करना है कि क्या मेरे standard attain हो गए है attain का मतलब हासिल करना क्या मैंने जो standard बनाया था वो मैंने हासिल किया तो आपने यहां पर देखा कि target था 1000 बनाया है 850 तो यह target achieve नहीं हुआ attain नहीं हुआ ठीक है पहले question का answer हमें मिल गया second आप क्या सोचोगे क्या deviation acceptable है इस deviation acceptable बिल्कुल भी acceptable नहीं है क्योंकि मेरा जो tolerance limit था वो कितना था मैंने सोचा था कि 950 बनना चाहिए तो मेरा tolerance limited तो 50 units थी लेकिन यहां तो 1500 unit कम बन रही है तो यह तो मेरे tolerance limit के बाहर है ठीक है तो इसका answer भी मुझे मिल गया कि यह deviation acceptable नहीं है next में यह check करूँगी क्या standard जो था वो acceptable था क्या जो आपने standard बनाया था क्या वो सही बनाया था acceptable का मतलग क्या यह standard सही है क्या दस दिन में thousand markers बनाई जा सकते हैं तो आपने check किया yes बनाई जा सकते हैं ठीक है तो आपने यह check किया कि हाँ मेरा जो standard था वो acceptable था कि बनाई जा सकते हैं अब दूसरी बात अगर आपका answer आता है कि जो आपने target set किया है यह बना नहीं सकते थे आप मतलब आपका जो standard है वो acceptable नहीं है आपने तो ऐसी चीज कह दी कि 10 दिन में thousand marker बनाओ जो कि possible नहीं है ना हम 1000 तो बन ही नहीं सकता था तो ऐसी condition में आपको क्या करना पड़ेगा आपको revise करना पड़ेगा अपने standard को revising the standard का मतलग standard को change करिए thousand की बजाए इसे कम करिए ठीक है अगर 850 बन रहा है तो यानि 850 तो बन सकता है तो 850 के आसपास रखी 860, 870, 900 मैं जो कुछ ऐसा target रखो ना होता है एक manager को यहां तक समझ आया अब एक point है जो मैं जरूर discuss करना चाहूंगे क्योंकि exam में उस पर question कहीं बार पूछा जा चुका है और अब तो mcq का pattern हो गया तो इस पर question पक्का ही बनेगा topic है deviation tolerance limit के अंदर दो main points आते है principle of critical point control and principle of management by exception और आपको बता दूँ जो external आते है वाई वाले ने उनका तो best question है यह favorite question वो हर बच्चे से पूछते ही पूछते है ठीक है तो अब यह क्या चीज है या तो पूछ लेंगे क्रे क्या होता है या वो पूछेंगे MBE क्या होता है य हम घबराने वाली बात नहीं है मैं आपको सब बताऊंगी सबसे पहले हम deviation tolerance limit पढ़ते हैं जो मैं already बता चुकियों आपको कि जब deviation यानि कि जो difference आया है उस difference को अगर आप बरदाश्ट कर जाते हो अगर वो difference आपकी limit के अंदर आता है तो उसे हम बोलेंगे deviation tolerance limit I've already told you अब इ एक company के अंदर ना बहुत सारे काम होते हैं manager को जो करने होते हैं अगर manager हर छोटे-छोटे काम के उपर नजर रखने लगे या हर छोटे-छोटे बातों के अंदर दखल अंदाजी करने लगेगा तो वो अपने important काम कप करेगा suppose करते हैं एक party रखी जा रही है manager ने अपने नीचे वाले person को बोल दिया कि party arrange कीजिए तो वही person देख रहा है कि कितना खर्चा करना है menu क्या बनेगा कौन बनाएगा कैसे arrange करना है party कहां रखने है सब चीज़ें वही decide कर रहा है लेकिन अगर यही चीज़े manager खुट decide करने tools बनाना उनको checking करना वो सब काम वो कप करेगा अगर वो party पर नजर रखेगा इसका मतलब क्या होता है कि अगर एक manager चाहता है कि उसकी company का काम सही तरीके से चले तो उसे क्या करना चाहिए उसे सिर्फ उन्ही activities पर focus करना चाहिए उन्हीं चीज़ों पर focus करना चाहिए जो company के important है और वो activities जिनको अगर manager नजर अंदास कर देगा तो company को भारी loss हो सकता है ऐसी activities की तरफ manager का पूरा focus होना चाहिए ठीक है तो जब manager कुछ ऐसी activities जो important है एकदम crucial activities की तरफ ध्यान देता है और उन्हीं के लिए काम करता है उस चीज़ को हम कहते है principle of critical point control यानि कि एक ऐसा principle है जो हमें ये समझाता है कि manager को सिर्फ critical points पर focus करना चाहिए critical points का मतलब सिर्फ और सिर्फ important काम पर focus करना चाहिए फालतुगिरी पे ध्यान नहीं देना चाहिए उनके लिए उसने आगे workers लगा रखे हैं अपने नीचे subordinates वो देखेंगे उसको ये सब देखने की ज़रुत नह area मतलब की देखिए अब इसमें भी फरक है की result area का मतलब वो area जिसके उपर manager का focus है ठीक है की result area मतलब की यानि important area यानि की वो जगा जहां पर वो focus कर रहा है जहां से आपको अच्छा result मिलेगा तो की result area का मतलब हो गया की manager जब important चीज़ों पर focus कर रहा है जिन important चीज़ों पर वो focus कर रहा है उन चीज़ों को कहेंगे KRA और अगर वो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं activity से focus कर रहा है किस principle की वज़े से कर रहा है उस principle को कहेंगे critical point control दोनों में बहुत छोटा difference है next इसमें आता है principle of management by exception इसका मतलब क्या होता है कि manager को सिर्फ और सिर्फ उन्हीं activities या उन्हीं deviations के उपर work करना चाहिए जो deviations उसकी tolerance limit के बहार है इसका मतलब क्या बना कि जैसे कि मैंने सोचा था कि 1000 marker बनाने हैं लेकिन बने अगर 950 बनते हैं तो जो बीच का 50 का difference आया है वो मैं बरदाश कर लूँगी क्योंकि मैंने already वो चीज माइन में रखी हुई थी कि 50 units अगर कम बन गई तो मैं बरदाश कर लूँगी लेकिन अगर मेरा target 850 बनता है तो obviously वो मेरी tolerance limit के बाहर चला गया तो तुरंट manager को उस tolerance limit के बाहर जाने वाली deviation पे काम करना पड़ेगा उसे check करना पड़ेगा कि अगर 850 बने है तो क्यों बने है क्या कारण है जिसकी वज़े से मेरा target अचीव नहीं हुआ और तुरंट उसे strict action उठाना चाहिए कि ये गलती दुबारा ना हो ठीक है तो ऐसी चीज़ को हम बोलते है management by exception यानि कि manager को सिर्फ तभी काम करना चाहिए जब deviations उसकी tolerance limit के बाहर चली जाए अगर deviation tolerance limit के अंदर आ रही है तो manager को कोई step उठाने की जरुवत नहीं है जैसे कि एक और छुटा से example debtors सभी को पता है क्या होते है company में लोगों ने अगर आपका समान उधार पे खरीदा तो वो एक time के बाद आपको पैसा देने की promise करते हैं तो मैंने यह मान रखा था कि 3% लोग ऐसे हैं 3% जो मेरा पैसा वापिस नहीं करेंगे मैंने ऐसा tolerance limit बना ली लेकिन हुआ क्या 30% लोग यानि कि 30% लोग ऐसे हैं जिनोंने मेरा पैसा ने दिया तो भया यह तो बहुत problem वाली बात हो गई अगर 3% लोग पैसा नहीं देते तो मैं छोड़ देती उस बा आता है topic आपकी बुक में भी दिया होगा causes of deviation it's not so important यह जादा important नहीं है फिर भी मैं आपको बता रही हूं कि deviation के क्या कारण हो सकते हैं किन कारणों से आपका difference आ सकता है human causes human causes का मतलब या तो आपके managers बहुत अच्छे हैं workers बहुत अच्छे हैं या फिर बिलकुल ही कामचोर ह अगर आपके managers, workers, employees सारे बहुत अच्छे हैं तो obviously आपका work जो है वो बहुत जादा होगा और आपकी जो deviation है वो हमेशे positive ही आएगी और अगर आपके जो workers है वो नालायक है तो obviously आपकी deviation हमेशे negative आएगी तो human causes, human की वज़े से deviation होता है, uncertain event, uncertain का मतलब अचानक से strike हो जाना, lockout हो जाना, lockdown हो जाना, ठीक है इनकी वज़े से अगर आपका production कम हो जाता है तो उसको हम कहते हैं uncertain events, then wrong standard, यानि आपने जो standard बनाया था वो wrong बना दिया, गला standard बना होगे तो भाया वो achieve नहीं होगा, ठीक ह एक्षन, सबसे पहले आपने क्या किया था, standard fix किया था, फिर आपने उसके हिसाब से काम भी किया और उसको major कर लिया, फिर आपने उन दोनों को compare किया, compare करने के बाद आपको deviation मिले, फिर आपने deviation में find out किया कि किन कारणों के वज़े से deviation हुआ है, उसके बाद आप क्या जब आप कुछ ऐसे important steps उठाओगे, जिनकी वज़े से जो deviation पहले आई थी, या जो गलतियां आपने पहले की थी, वो गलतियां future में ना दोह रहा हो, simple सी बात है, कि deviation आपने analyze किया न, आपको पता चल गया कि इन इन कारणों की वज़े से मेरा production नहीं हो पाया, तो ठीक है, अब इन कारणों के या इन reasons के आपने क्या करने है, solution find out करने है, इन समस्याओं का समधान निकालना है, और फिर future में उन solutions को apply करना है, ताकि future में फिर कभी deviation ना हो, ठीक है, तो ये topic यही पर end होता है, अब आप ये समझ लीजिए, कि exam में लिखना कैसे है, मैंने आपको बताय है, simple question आएगा, तो simple ये लिखकर आपको इनके meanings देने है, simple, ठीक है, बहुत detail में नहीं जाना, लेकिन अगर आपसे point पूछ लिए जाता है, ये पूरा बताईए, तो obviously आपको ये सारा लिखना पड़ेगा, meaning, denialized deviation, this meaning, this meaning, सब कुछ, क्योंकि six marks लेने हैं, तो सारा लिखना पड़ेगा, clear हो गया, तो please, अगर आपको कोई doubt हो, तो comment box में comment जरूर करना, and thank you.